बाद बच्चों कैसे हो? आज हम पड़ेंगे कनक व्याकरन का पाट क्रमांक दो वर्न तथा शब्द वर्न तथा शब्द प्रुष्ट क्रमांक पाच लिखे एक अक्षाकारिया लिखे तारी और दीट वर्न तथा शब्द भाष्या की सबसे छोटी इकाई वर्न ये वर्नों का व्यवस्तित क्रम वर्नमाला कहिए वर्नमाला जो क्रम में लगते है उसको क्या कहिए वर्नमाला हिंदी वर्ना माला में कुछ 44 वर्न है हिंदी वर्ना माला में कितने वर्न है 44 जिन में अकराश स्वर है और 33 वेंजन है वर्ना माला में कुल 44 वर्न है जिसमें अकराश स्वर है और 33 वेंजन है वर्ना के दो भाग है स्वर वेंजन स्वर में आता है रस्व दिर्ग जीन वर्नों के उच्चारन में दुसरे वर्नों की साहता नहीं लेनी पड़ती स्वर कैलाते हैं इनके दो प्रकार है रस्व और दिर्ग जीन वर्नों के उच्चारन दुसरों की साहता नहीं लेना पड़ता वर्णों का उच्यारन में दुसरों की साहिता नहीं लेने पढ़ते हैं उसे पढ़ जाते हैं स्वर इसके दो प्रकार हैं स्वर के कितने प्रकार हैं? दो, रस्वर और दिर्ग ए, आ, इ, ई, उ, उ, रू, ए, आ, इ, ओ, ओ रस्वर स्वर कुन से हैं? यह होगे दिर्गस्वर फिर है वेंजन फिर क्या है वेंजन जीन वर्नों का उच्चारन स्वरों की साहता से किया जाता है वेंजन कहलाते है जीन वर्नों का उच्चारन स्वरों की साहता से किया जाता है वेंजन कहलाते है वेंजन कहलाते है यह हो गया को वर्णगा, चो वर्णगा, तो वर्णगा, तो वर्णगा, पो वर्णगा, अंतहा, स्तो वेंजन, उश्मा वेंजन कुछ अन्य वर्णभी है, जीने स्वार कहते हैं, जैसे अम, अम यह क्या हो गया, अनुस्वार शंख ठंडा तिरंगा आहा विसरगा शब्द है अतहां स्वतहां प्राय यह है अनुनासिक काज गाव बासुरी संयुक्त वेंजन दो या अधिक वेंजनों से मिलकर बने वेंजनों को संयुक्त वेंजन कहते है संयुक्त वेंजन किसे कहते है दो या अधिक वेंजनों से मिलकर बने वेंजनों को संयुक्त वेंजन कहते है जैसे क अधिक श क्ष यह क्या बन गया क्ष त अधिक र त्र यहाँ पे दो वेंजन आई है त भी आया है और र भी आया है ज़ अधिक अ ग्य श अधिकर श्र अन्य बदले रूप वाले वेंजन ड़ अगत द्वनिया ज़ फ़ आ द्वित्व वेंजन द्वित्व वेंजन दो समान वेंजनों से मिलकर बने वेंजन को द्वित्व वेंजन कहते हैं जैसे आधा कदिया है अधिक का पक्का मक्का ये क्या हो गया है दो समान वेंजन हो गया आधा का है और पूरा का है दोनों का का मिला के क्या बन गया शब्द बन गया पक्का मक्का इसको बोलते हैं द्वीत्वा वेंजन आज यही तक पढ़ेंगे ठीके धन्यवाद फिर मिलेंगे